अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to Mumtaz Bano vlog. उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। फ्रेंड्स, हमारा आज का व्लॉग कोई वीडियो के हवाले से नहीं है, आज की जो बात है वही इम्पोर्टेंट है, तो प्लीज़ ज़रूर सुनिए।
मैंने सोचा यार क्या मैं ऐसे ही मर जाऊंगी, और अगर मैं मर गई तो मेरे बच्चे आके मुझे टच करेंगे, उनको कुछ हार्म ना हो, अब क्या होगा। मैं क्या लगने के बाद बाज़ दफ़ा ये होता है कि करंट झटका लगा के खुद फेंक देता है। वो उसी सूरत में होता है जब आप खुद हिम्मत कि मुझे बहुत शदीद किस्म का शौक लगा और मेरे जो पास कोई नहीं था और मैं किस तरह से बची, वो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहूँ। I know कि इसमें आप बैड कमेंट्स भी लोग करेंगे जी जेंट शर्ट्स निकालने, आपको क्या शौक है जी जेंट शर्ट्स निकालें, but on a serious note you know it's a life hack. Life hack की चीज़ें यही होती हैं। अल्लाह ना करे कि आप अकेले हैं और बिजली ने आपको पकड़ लिया और आपको लग रहा है कि यार अब कोई आपकी मददगार नहीं है, कोई आपका मदद करने वाला नहीं है, तो आपने फ्रेंड्स मैं आज की आपको वीडियो में बताने जा रही हूँ एक बहुत ज़रूरी Life hack. जी हाँ बिल्कुल, तो आपने जो वीडियो है वो एंड तक ज़रूर देखनी है, क्योंकि आज जो मैं बात आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो न सिर्फ आपके लिए, आपके अपनों के लिए और तमाम इंसानियत के लिए जो है वो ज़रूर कहीं ना कहीं मददगार साबित होगी। तो फ्रेंड्स, आपको पता है कि आजकल बरसात का मौसम है और स्पेशली बरसात के मौसम में ये वाक़यात बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं कि करंट लगने से अमवात की शरह भी बढ़ जाती है और आए दिन लोगों को करंट लग रहा होता है। वैसे तो पूरी दुनिया में करंट लगने का कोई टाइम नहीं है, जहाँ आपने थोड़ी सी बेएहतियाती की वहाँ पर करंट शॉर्ट सर्किट होता है और करंट लग जाता है और ये जानलेवा भी साबित हो सकता है और बहुत से लोगों के साथ इस तरह के वाक़यात हो चुके हैं। इस वीडियो को बनाने का मकसद जो है स्पेशली वो ये है कि अभी तकरीबन एक हफ़्ता पहले हमारी फैमिली में मेरी फुफ्फो की जो बहू है उनके साथ ये वाक़या हुआ और काम करने के बाद स्वेटिंग वगैरह होती है तो उन्होंने जो पेडिस्टल फ़ैन होता है उसको उन्होंने कहा कि चले मैं इसको मूविंग पे था, इसको खड़ा करती हूँ अपनी तरफ। और जब उन्होंने उसको हाथ लगाया और उनको करंट लगा और उनको अच्छा खासा करंट लगा, उनके आसपास कोई नहीं था और उनकी वहाँ पर डेथ हो गई। So it was very sad. और बहुत से लोगों के साथ इस तरह के बहुत से वाक़यात होते रहते हैं और यूट्यूब पर भी बहुत सी वीडियोज़ इस तरह की पड़ी हुई हैं। मैंने एक दफ़ा अभी कुछ दिनों पहले एक वीडियो देखी कि एक औरत है और बारिश होने के बाद पानी खड़ा हुआ है, लोग गुजरी जा रहे हैं, जा रहे हैं और एक खंबा पोल जो है बिजली का उसके पास से वो गुजरी है और खंबे के साथ वो शायद थोड़ा सा टच हुई और वो पकड़ी गई, खंबे ने उसको पकड़ लिया। अब उसको करंट लग रहा है, लोग इकट्ठे हो गए हैं, लोगों को पता है, बट लोगों को समझ नहीं आ रही यार हम इसकी कैसे हेल्प करें और लोग चीख रहे हैं आगे पीछे। वो बहुत दर्दनाक वीडियो थी, तो अगर मुझे क्लिप मिला तो मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। और बट उसकी कोई हेल्प नहीं कर पा रहा और तकरीबन 2 से 3 मिनट का इतना तकलीफ़ दह प्रोसेस वो चला, उसके बाद उस औरत की डेथ हो गई। फ्रेंड्स, बिजली को तो हमें यूज़ करना ही करना है, Electricity हमारी ज़िंदगी का बहुत ज़रूरी हिस्सा बन गया है, उसको हम अवॉइड नहीं कर सकते, लेकिन हमें इसके साथ किस तरह से चलना है, कुछ डूज़ एंड डोंट्स होते हैं कि कुछ चीज़ें जो आपको करनी है और कुछ चीज़ें जो आपको नहीं करनी है।
ये मालूम होना, इसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है तमाम लोगों को, चाहे वो पढ़े लिखे हैं चाहे अनपढ़ हैं। मैं बीइंग अ साइंस स्टूडेंट मुझे काफ़ी नॉलेज है, बट मेरे साथ कुछ पर्सनल दो दफ़ा इस तरह का एक्सपीरियंस हुआ है कि मुझे बहुत शदीद किस्म का शौक लगा और मेरे जो पास कोई नहीं था और मैं किस तरह से बची, वो एक्सपीरियंस मैं आपके साथ आज शेयर करना चाहूँगी। और बनाने का मकसद मैं पहले भी बता चुकी हूँ कि बहुत से आए दिन इस तरह के वाक़यात होते रहते हैं, मेरे इर्द गिर्द मेरे देखने में आए हैं। तो मैंने सोचा यार मैंने जब उस सिचुएशन से निकली हूँ, मैं किस तरह से निकली हूँ, मुझे वो शेयर करना चाहिए अपने तमाम फ्रेंड्स के साथ, तमाम लोगों के साथ जो जो ये वीडियोस देख रहे हैं। काइंडली I request you कि अपने फ्रेंड्स के साथ, फैमिली मेम्बर्स के साथ और आगे इसको शेयर कीजिएगा ताकि वो लोग भी फ़ायदा उठा सकें, अल्लाह ना करे जब वो कभी इस तरह की सिचुएशन में पड़े। फ्रेंड्स, कुछ डूज एंड डोंट्स हैं, पहले मैं आपको वो बताना चाहूँगी। आपको तकरीबन सबको पता होगा, लेकिन जिनको नहीं पता उनको भी एक दफ़ा बता दूँ कि कभी भी नंगे पाँव आपने किसी भी Electricity की चीज़ को, किसी स्विच को, किसी प्लग को नहीं पकड़ना, नेवर एवर। क्योंकि वो आप जब नंगे पाँव होते हैं आपका अर्थ के साथ डायरेक्ट कनेक्शन होता है, ज़मीन जो है वो भी कंडक्टर है, खींचती है वो करंट को, ठीक है। तो आपको करंट लगने के 100% चांसेस हैं। Basic number 1। Number 2, गीले हाथों के साथ कभी भी आपने, चाहे आपने जूते पहने हुए और आप फिर भी आप गीले हाथ हैं, आपने बिजली को, बिजली की किसी चीज़ को, ओवन को, फ्रिज को, किसी स्विच को, किसी चीज़ को टच नहीं करना है। दो बड़ी कॉमन सी चीज़ें हैं तकरीबन। तो फ्रेंड, कुछ चीज़ें हैं जो हम सबको पता होनी चाहिए क्योंकि हमें बिजली को यूज़ करना है, इसके साथ हमें जीना है। तो कुछ चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, मैं आपको बता रही हूँ, please keep in mind. Hopefully अल्लाह ना करे कभी आप इस तरह की सिचुएशन में पड़ें, बट आपके माइंड में ये रहें और आपके और दूसरों के काम आएँ। फ्रेंड्स, वो जो वीडियो की मैंने जिक्र किया था उसमें वो लेडी को करंट लगा हुआ था। अच्छा, हमारे जहन में एक बात आती है कि अगर किसी को करंट लग गया है तो फ़ौरन से सबके जहन में है ये बात कि जी लकड़ी ढूंढें, लकड़ी ढूंढें, कोई खुश्क लकड़ी मिल जाए जिससे हम इसको छुड़वा लें। और उस वीडियो में भी लोग सब आगे पीछे यही देख रहे थे कि यार हम क्या करें, ज़ाहिर वो खंबे मेन पोल के साथ लगी हुई है, तो बारिश का पानी खड़ा हुआ है सड़क पर, वो कहाँ से लकड़ी उस वक्त ढूंढते, और इतना टाइम क्या होता है कि आप लकड़ी ढूंढें किसी की जान बचाने के लिए, तब तक तो बिजली ने अपना काम करके दिखा देना है। तो नंबर 1, लकड़ी नहीं ढूंढें। लकड़ी ढूंढें अगर आपके पास है, बाय चांस आपके हैंड में लकड़ी है तो आप उसको ज़रूर यूज़ कर सकते हैं, लेकिन लकड़ी ढूंढने का टाइम तो नहीं देगी ना बिजली के, ठीक है जी वो लगी हुई है करंट के साथ, ये लगा हुआ है, खुदा ना खास्ता, और आप जाके बिजली से बचाने के लिए लकड़ी ढूंढें, नहीं। फ्रेंड्स, आपने क्या करना है, तो फ्रेंड्स अगर आपके पास खुश्क कपड़ा है, कोई शर्ट आपके पास शॉल है आपने ली हुई है, किसी औरत का दुपट्टा आप ले सकते हैं फ़ौरन से, अगर इस तरह की सिचुएशन में है, आपके आसपास कोई है लेडी, कपड़ा, कोई खुश्क कपड़ा है, आप उसको सिंपली उसके ऊपर डाल के उसको खींच सकते हैं, आप पुल कर सकते हैं। तो करंट के अंदर एक पावर होती है जो इंसान को खींचती है अपनी तरफ, लेकिन जब उसके ऑपोजिट जो है वो पावर लगाई जाए, उसको खींचा जाए अगले बंदे या बंदी को, तो आप उसको छुड़वा सकते हैं। तो जो कपड़ा है वो बैड कंडक्टर है। बैड कंडक्टर मीन उसमें से बिजली नहीं गुजरती। शर्त ये है कि वो खुश्क होना चाहिए, ड्राई कपड़ा होना चाहिए, गीला नहीं होना चाहिए, उसमें से बिजली पास नहीं होगी। बट आपने खुद उस बंदे या बंदी को टच नहीं करना है, उस कपड़े के साथ उसको डाल के खींच लेना है। एक वीडियो मैंने अभी 2 दिन पहले देखी थी, वो भी मैं आपके साथ ज़रूर शेयर करूंगी, आप इस वीडियो में देख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल भी क्यूट नहीं है, बिल्कुल भी क्यूट नहीं है।
ओके मैं कर सकता हूँ, मैं कर सकता हूँ। ओके मैं बच गया। ओह भाई इसको क्या।
तो ये एक कॉमन चीज़ है जो सबको पता होना चाहिए। अब आप कहेंगे कि जी उसके पास स्कार्फ था, हर किसी के पास नहीं होता। बिल्कुल I agree, हर किसी के पास स्कार्फ नहीं होता है, और अगर वहाँ पे बंदा है और उसके पास स्कार्फ नहीं है तो वो क्या कर सकता है? तो आप ये कर सकते हैं, जो जेंट्स लोग हैं वो अपनी शर्ट उतार सकते हैं, लेडीज़ चलो नहीं उतार सकती, लेडीज़ के पास दुपट्टे होते हैं, लेकिन जेंट्स जो हैं वो अपनी शर्ट उतार के भी उसको यूज़ कर सकते हैं। आप ये कॉमन सेंस है, आपके दिमाग में चीज़ें होनी चाहिए कि खुदा ना खास्ता इस तरह की सिचुएशन हो तो वो क्या क्या चीज़ें हैं जो आप फ़ौरन से कर सकते हैं। अगर आप घर में हैं तो आप फ़ौरन से मेन प्लग जो है, मेन स्विच जो है आपका वो उठा देंगे। अगर आप बाहर हैं, कभी आपने देखा खुदा ना खास्ता किसी को करंट लग गया और मेन स्विच तक नहीं आप पहुंच सकते या मेन स्विच की ऑप्शन ही नहीं है या आपको टाइम लगेगा वहाँ पे जाने के, तो सबसे बेस्ट यही है कि आप कोई लकड़ी है, अगर आपके पास कोई प्लास्टिक चीज़ है लेकिन खुश्क होनी चाहिए, नहीं तो फ़ौरन से अपनी शर्ट उतार के भी जेंट्स लोग जो है वो कर सकते हैं। लेडीज़ के पास तो दुपट्टे होते हैं, ये ऑप्शन होती है, तो इस तरह से भी बचाया जा सकता है। काश वहाँ पर जो वो लेडी खंबे के साथ करंट लगने से मरी, वहाँ पर किसी इतने बंदे थे बट किसी की अकल जो है उस वक्त काम नहीं, किसी को ये आइडिया नहीं आया कि यार किसी के दुपट्टा ले लिया जाए या अपनी शर्ट जेंट्स निकाल सकते हैं, उसके साथ उसको बचा लिया जाए। दोस्तों कि उस एक बंदे ने, उसकी दिमाग हाज़री है कि उसने फ़ौरन से जब देखा कि उसकी एक फ्रेंड को करंट लगा है, शटर ने उसको पकड़ लिया, तो उसने किस तरह से कितनी खूबसूरती से उसने दिमाग ने फ़ौरन से माइक्रो सेकंड में सोचा और उसने अपना जो मफलर या स्कार्फ लिया हुआ था उसके साथ उस बंदे को उसके गले में डाल के ज़ोर से उसको पुल बैक किया, खींचा और बिजली ने उसको छोड़ दिया, वो नीचे गिर गया और वो बच गया। I know कि इसमें आप बैड कमेंट्स भी लोग करेंगे जी जेंट शर्ट्स निकालने, आपको क्या शौक है जी जेंट शर्ट्स निकालें, but on a serious note you know it's a life hack. Life hack की चीज़ें यही होती हैं। दूसरा ये कि फ्रेंड्स मैंने आपको बताया कि मुझे बिजली ने दो दफ़ा बड़ी ज़ोर से पकड़ा। मैं कपड़े धो रही थी, अभी कुछ अर्सा पहले की बात है, और मेरी मशीन में अचानक से करंट आ गया। I don't know कैसे आया, और मैं अकेली थी घर पे, मेरे बच्चे थे बट वो टीवी वगैरह देख रहे थे, और जब मैं कपड़े निकाल रही थी मुझे मशीन ने पकड़ लिया, करंट लगा मुझे। और जब मुझे करंट लगा तो मैंने सोचा कि यार मेरा क्या होगा। वो करंट का ड्यूरेशन लंबा था, ये झटका नहीं लगा था, वो करंट का ड्यूरेशन लंबा था। मैंने सोचा यार अब मैं क्या करूँ, माइक्रो सेकंड्स में आपके ज़हन में ना इस तरह से इस तरह इस तरह जल्दी से फिल्म चल रही होती है और ख्याल आ रहे होते हैं। मैंने सोचा यार क्या मैं ऐसे ही मर जाऊंगी, और अगर मैं मर गई तो मेरे बच्चे आके मुझे टच करेंगे, उनको कुछ हार्म ना हो, अब क्या होगा, मैं क्या करूँ, मुझे कौन बचाएगा, मैं तो बोल नहीं सक रही, मुझे मैं किस तरह चीखूँ, किसको बोलूँ। हालांकि मैंने अपने छोटे बच्चे घर पे होते हैं उनको गाइड किया हुआ कि बेटा अगर खुदा ना खास्ता आपको लगे किसी को करंट लग गया या मम्मा को या किसी को, तो आपने ये मेन स्विच है, मैंने उनको ये पूरी ट्रेनिंग करवाई हुई है, उनको बताया हुआ कि रेड वाला मेन जो ब्रेकर है आपने इसको जूते पहने हैं और इसको आपने उठा देना है तो अगले बंदे को करंट नहीं लगेगा। वैसे तो हमारे घर में ब्रेकर है। बहरहाल उसी वक्त मैंने ये फ़ैसला किया कि नहीं यार मैं अब ऐसे नहीं मरने वाली, मुझे करंट के साथ नहीं मरना। फ्रेंड्स बड़ी दर्दनाक सिचुएशन होती है, खुदा ना करे कि कभी कोई इस तरह की सिचुएशन में पड़े, लेकिन ज़ाहिर है लोग पड़ते हैं इस तरह की सिचुएशन में। तो फ्रेंड्स मैंने डिसाइड कर लिया कि मुझे इस तरह से नहीं मरना है, और मैंने दिली दिल में, ज़ाहिर आप बोल नहीं सकते, दुआ की अल्लाह से कि या अल्लाह मेरी मदद करना। मैंने कलमा पढ़ा और अल्लाह का नाम लेके मैंने ज़ोर लगाया, मैंने खुद को पुल किया, मैंने खींचा, मैंने पूरा जोर लगा दिया कि मैं उस मशीन को झटक के पीछे हो जाऊँ। और अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह का शुक्र है, मेरी क्या औकात है फ्रेंड्स, मैं अल्लाह ने मुझे कामयाबी बख्शी, और मैंने उसको मशीन को खुद से दूर धकेल दिया और मैं बच गई। मैं अल्लाह का शुक्र अदा करूँगी ज़ाहिर है। और ये एक दफ़ा नहीं, एक दफ़ा पहले भी मेरे साथ ये वाक़या हो चुका है। जब मैं ज़रा शादी से पहले की बात है, तब भी मुझे इसी तरह से हमने घर में करंट लगाया हुआ था दीवार के ऊपर, वायर्स के ऊपर, क्योंकि काफ़ी दूर हमारा घर था, वहाँ पर डकैतियाँ वगैरह हो रही थीं। तो मेरे पापा आर्मी में थे, आर्मी में ये यूज़ होता है तरीक़ाकार, तो उन्होंने घर पे भी वही तरीका यूज़ किया। मेरे बाबा ने जो है पूरे घर की जो दीवार, चार दीवारी थी, उस पर सिंगल वायर जो करंट की होती है वो लगाई हुई थी। नज़र वो नहीं आती थी लेकिन हमें पता था, तो वो हमने करंट रात को सोने से पहले लगा देते थे। और एक दिन ये हुआ कि रात का टाइम था, तकरीबन 9-10 बजे का टाइम था, अंधेरा था, और मैं उस दीवार पे कुछ निकाल रही थी, चेक कर रही थी, I know मुझे इतना याद नहीं है। बहरहाल बाबा को नज़र नहीं आया, उन्होंने करंट लगा दिया। उन्होंने जब करंट लगाया वो तो फुल करंट था दोस्तों, फुल करंट। मुझे बिजली ने पकड़ लिया। और उस वक्त भी मैंने यही सोचा कि या अल्लाह मुझे नहीं ऐसे मरना है, और मैंने अल्लाह का नाम लेके मैंने ज़ोर लगाया, ज़ोर लगाया, बहुत ज़ोर लगाया, अपना फुल पावर लगा दी कि मैं उसको धकेलूँ, और मैं कामयाब रही। तब भी मुझे तकरीबन उसका दौरानिया अगर गिना जाए तो मे बी 5-6 सेकंड के दौरानिया का मुझे करंट लगा था। और ये सेकंड टाइम भी इसी तरह हुआ, लेकिन मैं दोनों दफ़ा जो है वो कामयाब रही। और तरीक़ाकार क्या था? तरीक़ा ये है कि खुदा ना खास्ता अल्लाह ना करे कि कभी आप इस तरह की सिचुएशन में पड़ें, लेकिन ये मालूम होना चाहिए आप ज़ोर लगा सकते हैं। मैंने थोड़ी बहुत साइंस पढ़ी है, लेकिन इस बारे में मैंने नहीं पढ़ा साइंस में कि जी आप क्या ज़ोर लगा के, खुद ज़ोर लगा के आप पीछे हट सकते हैं, लेकिन मेरा ये पर्सनल तजर्बा है, मैंने खुद किया। तो फ्रेंड्स, अगर मैं खुद ज़ोर लगा के खुद को बचा सकती हूँ तो आप लोग भी कर सकते हो। आपने इस चीज़ को माइंड में रखना है। अल्लाह ना करे कि आप अकेले हैं और बिजली ने आपको पकड़ लिया और आपको लग रहा है कि यार अब कोई आपकी मददगार नहीं है, कोई आपका मदद करने वाला नहीं है, तो आपने खुद से ज़ोर लगाना है, अल्लाह का नाम लेके फुल पुल करना है, और फुल ज़ोर जब आप लगाएंगे इंशाल्लाह तो बच जाएंगे। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे मेरे देखने वाले, मेरे सारे दोस्त जो हैं, तमाम इंसानियत जो है वो कभी इस तरह की सिचुएशन में पड़े। लेकिन फ्रेंड्स, आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों ये बात कर रही हूँ कि पता ज़रूर होना चाहिए सबको कि आप कर सकते हो ये काम। बाकी इंसान की ज़ाहिर है जब आई है तब आई है, लेकिन अल्लाह ताला अच्छी मौत दे, इस तरह की मौत ना दे, अल्लाह ताला इस तरह मौत से बचाए। फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ कि आज जो मैंने बात की है आप को समझ आई होगी, आपने अंडरस्टैंड किया होगा और आप इसको अपनी ज़िंदगी में भी अप्लाई करेंगे। नंबर 1, कभी आपने बेयर फुट, नंगे पाँव स्विच को हाथ नहीं लगाना, गीले हाथों से हाथ नहीं लगाना है, क्योंकि पानी जो है वो बहुत अच्छा कंडक्टर होता है, बिजली का कंडक्ट कर लेता है। और उसके बाद जब करंट लग जाए एक इंसान को, और उसको करंट लगने के बाद बाज़ दफ़ा ये होता है कि करंट झटका लगा के खुद फेंक देता है। वो उसी सूरत में होता है जब आप खुद हिम्मत से काम लेते हैं, आप ज़ोर लगाते हैं, तो वो फिर आपको झटका लगा के फेंक देता है। लेकिन बाज़ दफ़ा ये होता है कि आप जब छोड़ दें अपना आप तो फिर वो आपको नहीं छोड़ेगा, क्योंकि उसमें ज़ाहिर है पावर तो है, वो आपको खींचेगा अपनी तरफ।
तो चंद ये चीज़ें थी, होपफुली कि आप लोगों की नॉलेज में इजाफ़ा हुआ होगा। और दुआ ये है कि अल्लाह ना करे कि कभी आपको, आपके प्यारों को या मेरे सुनने और देखने वालों को इस तरह की सिचुएशन से गुजरना पड़े। बहरहाल ये आपने ज़रूर शेयर करनी है सभी दोस्तों के साथ ये वीडियो, उनको पता चल सके कि आप किस तरह से इस तरह की सिचुएशन से निकल सकते हैं। और ये तमाम स्कूलों में भी बताना चाहिए, बच्चों को बताना चाहिए ये कि बिजली से किस तरह से बचा जा सकता है, इसको यूज़ करना भी ज़रूरी है लेकिन इससे बचना भी ज़रूरी है, और क्या क्या तरीक़ेकार हैं जिससे आप बच सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको लगा कि मेरी आज की जो बात थी इसमें कुछ दम है और ये वाकई कारामद हो सकती है दूसरे दोस्तों के लिए, तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इससे फ़ायदा उठा सकें। और ये मेरा फ्रेंड्स पर्सनल एक्सपीरियंस है और अल्लाह की मदद, अल्लाह की रज़ा और मेरी कोशिश, क्योंकि ये जो जान अल्लाह ने हमें दी है हमें इसकी हिफाजत करना है आखिरी दम तक। जब मैं उस सिचुएशन में थी जब मुझे करंट लगा, मैंने तब भी सोचा कि मौत तो ज़ाहिर है एक वक्त लिखा है, लेकिन इस तरह से नहीं मरना और मुझे अपनी हिफाजत करनी है, मुझे अपनी आखिरी सांस तक जो है वो अपनी जान की हिफाजत करनी है, ज़ोर लगाना है, ख़ुद को बचाना है। और अल्लाह ने मेरा साथ दिया। तो खुदा ना खास्ता दोस्तों, आपने इस चीज़ को हमेशा माइंड में रखना है। ये बहुत ही कारामद बात है, आजमाई हुई, मेरी अपनी आजमाई हुई बात है। तो अल्लाह करे कि अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ अमान में रखें। दोस्तों, करंट लगने के बाद मेरे हस्बैंड ने मुझे मशीन चेंज कर दी है। ज़ाहिर है वो प्यार करते हैं मुझे। इसकी इंस्टॉलेशन और उसके यूजेज के हवाले से भी मैं नेक्स्ट व्लॉग में आप लोगों को बताऊंगी। आज का अगर व्लॉग अच्छा लगा है तो दोस्तों आपने वीडियो को लाइक करना है, कमेंट कीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा दोस्तों के साथ। इजाज़त चाहूँगी, अल्लाह हाफिज़।